तुरंत नौकरी मिलना थोड़ा सा मुश्किल था, तो निश्चित रूप से कुछ टाइम के लिए मैंने प्राइवेट जॉब किया। तो उनके लिए भी एक ये बहुत ही ज़्यादा कैलाश मानसरोवर की यात्रा हो जाएगी अगर हम पीरू सिंह जी के स्मृति स्थल को विकसित, हम लोगों ने पैसे दे दिए, अब आप चले जाओ बस जाओ कहीं पे, ये नहीं होगा। हॉस्पिटल में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की व्यवस्था की गई, तो उस टाइम काफ़ी ये मेरी ओर से इसमें काफ़ी व्यवस्था की, घर वालों से बातचीत करके और उसमें गौशाला बनाई। फीस की वजह से मैं स्कूल नहीं छुड़वा। अब अगर सपोज करो कि मुझे राजनीति में आगे बढ़ने का मौका मिलता है।
राम राम जी, मुख झलको झुंझुनू पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। मेरे साथ में ही थे फ्रेम में देख सको BL Ranwa जी, अपने साथ में ही DPS school का सेक्रेटरी Dundlod. तो आज आप आठे आया हाँ, आज अनको जो जीवन है, जीवन के बारे में जाना, क्योंकि काफी लोग झुंझुनू का ही अनके बारे में जानना चाहे ही कि भाई अनको बैकग्राउंड है बठे लेके और आज तक ये अपनी लाइफ में के कुछ करो है भी के बारे में आज आपा अनको छोटो सो जीवन है, जीवन के बारे में बातचीत करांगा। राम राम जी।
राम राम जी।
सबसे पहले तो सर मैं थारा परिवार के बारे में जानना चाहूँ।
देखिए, मैं एक संयुक्त परिवार में पैदा हुआ हूँ। मेरा गांव यहाँ से सात किलोमीटर दूरी पर है। गांव का नाम है नवलडी। नवलडी में हमारी ढाणी है धर्माणा और मेरे फादर मदर दोनों ही किसान रहे हैं।
जी।
आज हम में पांच भाई हैं। जो मेरे बड़े बड़े भाई की उम्र है सेवेंटी एट साल के लगभग हो गए हैं। हम पांचों भाई एक साथ रहते हैं, यानी जो अगर आप कहें तो एक साथ चूल्हा जलता है।
अच्छा अच्छा। यानी कि एक आपने लोकल भाषा में क्या करी कि भाई फलाना तो एक ही चूल्हा को ऊपर आज भी रोटी खा रहे हैं।
तो इस हिसाब से हाँ बिल्कुल, ये बात है सही है कि हमें टोटल अट्ठाईस मेंबर हैं परिवार में और हम एक साथ रहते हैं, पांचों भाई एक साथ रहते हैं और बहुत ही शानदार हमारी घर की व्यवस्था चलती है।
जी। और लोगन भी थे यो सिखा रहे हो कि इकट्ठा रहनो अच्छी बात है।
हाँ बिल्कुल, देखिए संयुक्त परिवार के बहुत फायदे हैं।
सर आपकी एजुकेशन के बारे में बात करा तो थारी एजुकेशन कठे हुई?
मेरी एजुकेशन पास में ही, हमारे ढाणी के पास में एक ढाणी, तो उसमें वो फर्स्ट टू फिफ्थ तक वो स्कूल थी, वहाँ मेरी प्राइमरी एजुकेशन हुई। और मेरी एजुकेशन का भी ये पार्ट रहा हमेशा कि वही आपको पता ही है कि उस टाइम में हमारे किसान परिवारों की क्या स्थिति रहती थी। घर में भी काम करना, खेत में भी जाना और जो अपना बकरियां हैं, भेड़ हैं, उनके साथ में भी टाइम देना उनको भी, और पढ़ाई भी करना। उसके बाद में सिक्स्थ क्लास में नवलगढ़ पढ़ने चला और ग्रेजुएशन तक मैंने नवलगढ़ में पढ़ाई की। तो डेली अप डाउन करना, फिर पढ़ाई करना, ये साथ साथ पढ़ाई के साथ तो वो खेत वाला काम हमेशा साथ चला।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद में मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया अजमेर से, तो डीएवी कॉलेज अजमेर है, वहाँ से मैंने पीजी की और उसके बाद में मेरी एजुकेशन वहीं अप, अप टू पीजी तक मेरी एजुकेशन रही।
हम्म। काफ़ी लोग को यहाँ भी सुना है कि भाई प्राइवेट जॉब करी और जै कि मन पतो लग्यो कि थे तो गवर्नमेंट जॉब करी है, तो बी का बारे में थोड़ा सो बता दो, क्लियर भी कर दो, क्योंकि यो भी कठे ना कठे लोग क्वेश्चन मार्क लाग रहे हो।
देखिए, आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएशन। मैंने लगा कि परिवार की आवश्यकता थी कि मैं नौकरी करूँ। तुरंत नौकरी मिलना थोड़ा सा मुश्किल था, तो निश्चित रूप से कुछ टाइम के लिए मैंने प्राइवेट जॉब किया और एक प्राइवेट कंपनी थी उसमें एज ए सुपरवाइजर के रूप में काम किया और वहाँ मेरा 12 महीने डेढ़ साल के लगभग काम रहा।
जी।
उसके बाद में मैंने कंपटीशन की तैयारी की और मेरा इसमें गवर्नमेंट सर्विस में अपॉइंटमेंट हुआ।
फिर?
2009 तक मैंने गवर्नमेंट सर्विस की। 2003 में एक भारतीय जनता पार्टी जब सरकार में थी उस टाइम में एक स्कीम आई थी कि कोई भी एम्प्लॉय अगर खुद का काम करना चाहे तो वो कर सकता है।
जी। हम्म।
तो उसमें मैक्सिमम छुट्टी थी पाँच साल की।
जी।
पाँच साल में अगर आपने बेहतर काम किया और आपको लगता है कि अब आपको सर्विस की आवश्यकता नहीं है तो आप गवर्नमेंट से रिजाइन कर सकते हो। अगर आपका लगता है कि प्रोफेशन है या बिजनेस जो भी आप कर रहे हो उसमें कहीं आपको सफलता नहीं मिलती तो आप वापस सर्विस में आ सकते हो।
जी।
और दूसरा उसमें ये था कि आप उस टाइम के आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेंगे, लेकिन पेंशन के लिए वो लेंथ ऑफ सर्विस में आपकी सर्विस ऐड हो जाएगी। और मैं जो चाह रहा था कि मैं सर्विस से संतुष्ट नहीं हो पा रहा था,
मतलब सर्विस से संतुष्ट क्यों कोनी आ, के सैली ही थारी?
मैं एक नया काम करना सोच रहा था कि मैं सोच रहा था कि यहाँ बहुत कुछ बाध्यताएं हैं कि रूल्स होते हैं, उनको आपको फॉलो करना है कि आपकी में क्या योग्यता है वो कहीं बाहर निकल के नहीं आ रही थी।
हम्म। जी।
तो मैं नया काम करना चाह रहा था। मेरे मन में ये था कि मैं समाज के लिए, देश के लिए और कोई बेहतर काम करूँ।
हम्म।
तो इस हिसाब से मैं सर्विस में थोड़ा सा मेरे को लगा कि मुझे और ज़्यादा काम करना चाहिए। तो उस टाइम मैंने फिर मैंने छुट्टियाँ ली पाँच साल की, एक सोसाइटी स्टेबल की एजुकेशन के लिए और मैंने स्कूल चलाना शुरू किया उसमें।
तो ये तरीका थे एजुकेशन में आया।
हाँ बिल्कुल, इस माध्यम से मैं फिर उसके बाद में सोसाइटी करके स्कूल चलाना शुरू किया। 2002 में हमने पहली school Dundlod public school Dundlod शुरू की। 2008 में हमने dundlod public school झुंझुनूं शुरू की और 2023 के अंदर हमने Dundlod गर्ल्स बलवंतपुरा स्टार्ट की।
जी।
और आज ये तीनों ही संस्थाएं बहुत शानदार काम कर रही हैं और मुझे लगता है कि यहाँ से लगभग चालीस पचास हज़ार बच्चे यहाँ से पढ़ के जा चुके हैं, पढ़ रहे हैं। तो मुझे अच्छा लगता है इन बच्चों के साथ काम करने का और इसके माध्यम से समाज को एक शानदार बेहतर एजुकेशन भी मिल रही है और निश्चित रूप से यहाँ के बच्चे बहुत बड़ी अच्छी पोस्ट पे है और बहुत बड़ी खुशी की बात भी है। नंबर दूसरा, मैं इन बच्चों के साथ में रहता हूँ, काम करता हूँ, बहुत आनंद आता है और इसके माध्यम से समाज की भी इनडायरेक्ट, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेरी सेवा हो जाती है और देश के लिए एक बेहतर काम हो जाता है।
देखा तो भाई अभी चुनाव आ रहे हैं और चुनाव पहले तो सबसे पहले राजनीति मानो पड़ा है। राजनीति मान के पीछे के कुछ कारण रही हो, क्योंकि हर एक इंसान के कोई ना कोई काम करे तो उसके पीछे कारण जरूर रहा है, तो थारे की कारण रहे?
कारण मेन जो, जो कारण मैंने पहले भी आपको अवगत कराया था, मेन कारण था कि अभी जो राजनीतिक व्यवस्थाएं चल रही है, मुझे लगता है कि यहाँ पे एक बहुत ही शानदार व्यक्ति इस प्रेजेंट व्यवस्था में काम कर सकता है।
हम्म।
काम करने की मेरे एक ललक है, मेरा एक विजन है काम करने का और बहुत अच्छी मेहनत कर सकता हूँ। तो मुझे लगता है कि मेरे लिए बहुत शानदार प्लेटफॉर्म है और इसके माध्यम से मैं समाज और देश की बहुत शानदार सेवा कर सकता हूँ।
राजनीति के द्वारा थे के कुछ कर सको?
देखिए, मैं मानता हूँ कि राजनीति में नीति होनी चाहिए और राजनीतिक व्यक्तित्व में नैतिकता होनी चाहिए। अगर ये दोनों चीजें नहीं है तो उस आदमी को राजनीति में नहीं जाना चाहिए। अब वो पहले वाली राजनीति नहीं रही कि जब आपको बिचौलों की आवश्यकता पड़ती थी, वो राजनीति नहीं है। अब आपको डायरेक्ट लोगों के साथ जुड़ के रहना पड़ेगा। लोगों को लगना चाहिए कि मेरा लीडर मेरा जैसा है, उनकी समस्याओं को समाधान होना चाहिए। आप किसी के ब्याह शादियों में जाते हो या कोई गमी में जाते हो तो खुशी में गमी में जाना ये कोई बड़ी बात नहीं है।
जी।
ये अगर आप लीडर हो तो लीडर के तो ये तो ड्यूटी है कि उनको उस टाइम में खुशी में भी जाए और गम में भी जाए। आप लोगों की समस्याओं का कैसे समाधान करते हो, कैसे आप लोगों उसके साथ डायरेक्ट जुड़ते हो। आज भी हम देखते हैं कि जब लोग नेता बन जाते हैं, लीडर्स बन जाते हैं, तो टेलीफोन उठाना बंद कर देते हैं, दूसरे के माध्यम से टेलीफोन पर बात करते हैं, शहर में आते हैं या गांव में आते हैं तो लोगों से बात ही नहीं करते, लोगों के साथ नहीं बैठते। तो मुझे लगता है कि राजनीति में जो भी व्यक्ति आए उसको लोगों को ये लगे कि मेरे परिवार का मेंबर है, मेरे साथ हर टाइम मेरे साथ में रहता है, मेरी समस्याओं का समाधान करेगा और एक नए विजन को लेकर आएगा, पूरे राजस्थान में एक बेहतर काम करेगा ताकि पूरे देश को आगे बढ़ाया जा सके।
आज के समय में आप राजनीति कैसी देखो?
आज के टाइम में जो राजनीति चल रही है, बहुत अच्छे लोग हैं इसमें। अगर हंड्रेड परसेंट भी नहीं कह सकते तो, लेकिन मुझे लगता है कि आज फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लोग बहुत शानदार काम कर रहे हैं, तो एक बेहतर व्यवस्था है देश के बारे में। अभी जो जो केंद्र सरकार है या जो अभी राजस्थान सरकार जो अभी चेंज हुई है, दोनों ही सरकार मिलके जो डबल इंजन की सरकार है, बहुत ही शानदार व्यवस्था चल रही है, जिसकी वजह से आज हमारा देश पूरे विश्व पे एक नंबर पे आगे जा रहा है। आज हमारी आप ये देखिए कि हमारी अर्थव्यवस्था आज पांचवें नंबर पे है, ज्यादा से ज्यादा एक डेढ़ साल में हम चौथे नंबर पे, जापान से हम आगे निकलने वाले हैं।
आपको विजन के
राजनीति में आने के बाद में और अगर मैं आगे बढ़ता हूँ और उसमें सफल होता हूँ, तो मेरा ये विजन ये है कि सबसे पहले देखिए आज झुंझुनू झुंझुनू की बात करें तो यहाँ मैं बहुत रिक्त स्थान है आगे काम करने का।
हम्म।
सबसे पहले काम जो मैं सोच रहा हूँ वो होना चाहिए टूरिज्म पे।
जी।
ये यहाँ की बहुत ही शानदार व्यवस्था है यहाँ की टूरिज्म की। तो विलेज टूरिज्म यहाँ बहुत शानदार पनप सकता है, क्योंकि यहाँ बहुत, जैसे आज हम मंडावा एक टूरिज्म का एक स्थान माना जाता है जो बाहर से लोग आते हैं। नवलगढ़ की हवेलियाँ भी बहुत शानदार है। इसके अलावा खेतड़ी, जहाँ से स्वामी विवेकानंद जी को नाम भी दिया गया और वेशभूषा भी दी गई, उसको टूरिज्म के रूप में बहुत विकसित किया जा सकता है। झुंझुनू के अंदर एक पहाड़ है सेंटर में, उसको आज तक किसी ने छेड़ा नहीं, उसको हम एक टूरिज्म में विकसित कर सकते हैं। लोग आज शाम को जाएं, कहाँ घूम के आए, तो आप ये देखिए जो शहर के बीच में जो पहाड़ है उसको एक बहुत शानदार विकसित किया जा सकता है। घूमने का भी लोगों के लिए भी सुविधा हो जाएगी, बाहर के टूरिस्ट भी आएंगे। पीरू सिंह जी जो राजस्थान के पहले परमवीर चक्र विजेता थे, उनके का स्मृति स्थल को विकसित किया जा सकता है, क्योंकि ये झुंझुनू आपको पता ही कि झुंझुनू सबसे ज्यादा सेना में जवान यहाँ पे हैं, तो उनके लिए भी एक ये बहुत ही ज्यादा कैलाश मानसरोवर की यात्रा हो जाएगी अगर हम पीरू सिंह जी के स्मृति स्थल को विकसित करें और वहाँ हर साल मेला लगाएं। तो वो मेला न केवल एक सैनिकों में जोश बढ़ने वाला होगा, लेकिन जो बच्चे नवयुवक हैं वो भी देश के प्रति भावना, देश को आगे कैसे बढ़ाया जाए, देश के लिए क्या काम कर सकते हैं, उनमें भी ये भावना जागृत होगी उस मेले से। और स्पेशली अगर मैं बात करूं झुंझुनू की, तो हमारे यहाँ पे बिरला परिवार हमारा यहीं का है, पोदार परिवार हमारे यहीं के हैं, शेखसरिया परिवार हमारा यहीं का, परसामपुरिया हमारे यहीं के, गोयनका जी हमारे यहीं पे हैं, डालमिया जी हमारे यहीं के, रूंगटा परिवार हमारा यहीं का है, कजारिया ये परिवार हमारा यहीं का है।
जी।
देखिए, चाहे हम कहीं कहीं भी एज ए बिजनेसमैन चले जाएं, लेकिन हमेशा अपनी मातृभूमि या मिट्टी के प्रति हम निश्चित रूप से आकर्षित होते हैं। इन लोगों ने बहुत शानदार देश में भी काम किया, विश्व में भी इनका सबका नाम है, लेकिन झुंझुनू जिले में आप लोगों द्वारा यहाँ कोई काम नहीं हुआ अभी तक।
जी।
और इसके पीछे सबसे मैं मानता हूँ कि हमारी जो राजनीतिक व्यवस्था है उसमें कहीं न कहीं प्रॉब्लम रही है। तो मैं चाहूँ अगर मुझे मौका मिला तो मैं इन लोगों से व्यक्तिगत रूप से संपर्क करूंगा और कोशिश करूंगा कि मोटिवेट करने के लिए राज्य सरकार के माध्यम से भी, केंद्र सरकार के माध्यम से कि ये लोग यहाँ आए ताकि इस एरिया का डेवलपमेंट हो सके और उनको भी खुशी होगी कि मैं मेरी मातृभूमि के लिए बेहतर काम कर सकता हूँ।
पीरू सिंह जी की थे बात करी तो राजस्थान में नहीं पूरा भारतवर्ष में मान जाना जाए ही। बन फैमिली बन का परिवारों कभी मिला?
हाँ, बिल्कुल मैं मिला हूँ। एक प्रोग्राम हुआ था उसमें मैं गया था और मुझे बहुत अच्छा लगा था। बस ये है कि थोड़ी सी तकलीफ परिवार को होती है कि इस लेवल पे काम होने के बाद में एक उस लेवल पर जो स्मृति स्थल विकसित होना चाहिए था वो अभी नहीं हुआ।
बन को गांव में आज भी मतलब कि देखो भी टॉपिक के ऊपर कोई राजनीति को नहीं कर रही हूँ मैं खुद, मैं केवल बात बता रही हूँ क्योंकि मैं बन का परिवारों मिली ही इंटरव्यू भी करे हो, दो बार ही चीज ना लेके मेरी चर्चा करी कि आज भी लोग बड़े अतिक्रमण कर रखे है। अब के कुछ बात रही ही बे पीछे की बतो देखो बे लोगों बड़ा बुजुर्गों बात करे तभी पतो लगे।
आज से पहले क्या व्यवस्था हुई या किसकी कमी थी, अपन उन चीज़ों में नहीं जाएं, हम क्या बेहतर कर सकते हैं उसके बारे में हम चर्चा करें।
हम्म। जी।
तो मेरे पहले भी एक प्रोग्राम हुआ था, यूथ कॉन्क्लेव हुआ था उन्नीस से इक्कीस के बीच में, पूरे स्टेट के नौजवान बच्चे बच्चियां यहाँ आए थे।
जी जी।
उस टाइम में भी मैंने कहा था कि अगर मुझे मौका मिला और मैं आगे बढ़ा तो निश्चित रूप से ये मैं माननीय पीरू सिंह जी के नाम से एक स्मृति स्थल विकसित करेंगे हम लोग मिलके, सरकार के सहायता लेके, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, बहुत शानदार काम करेंगे और एक एक तीर्थ स्थल के रूप में विकसित करेंगे। उद्योग धंधों की जब हम चर्चा करते हैं तो जैसे सीमेंट फैक्ट्री है, ये भी हमारे पास में एक है और बाकी भी आ रही हैं।
जी।
तो उसमें क्या है कि जैसे सीमेंट फैक्ट्री है या और भी लोग धंधा लगाएंगे तो निश्चित रूप से कहीं न कहीं लोगों को इफेक्ट होता है। तो लोगों को एक तो जमीन के भाव प्रॉपर, यहाँ के जो किसान हैं उनको प्रॉपर पैसे मिले, इसमें कहीं न कहीं मुझे नहीं लगता है कि अभी तक सही जस्टिस हो पाया है क्या, पहली बात।
जी।
नंबर दूसरी बात, उनकी पुनर्वास की प्रॉपर व्यवस्था हो। हम लोगों ने पैसे दे दिए, अब आप चले जाओ बस जाओ कहीं पे, ये नहीं होगा। क्योंकि आप ये देखिए कि जहां आपके पूर्वज रह रहे हैं, इतने सालों से आप लोग रह रहे हो, एक सामाजिक ताना बाना बना रहता है, ये मेरे रिश्तेदार हैं, ये मेरे मिलने वाले, आप उनको सबको दूर कर रहे हो। तो मुझे लगता है कि उनको प्रॉपर लैंड के पैसे मिले और एक सामाजिक उनको पुनर्वास की व्यवस्था प्रॉपर हो। हर आदमी चाहे वो कहीं भी चला जाए, अपनी जमीन के साथ हमेशा जुड़ा रहता है, अपनी मिट्टी के साथ हमेशा जुड़ा रहता है। मैंने मानसिंह जी के बारे में पढ़ा था, तो अकबर के टाइम में वो वहाँ उनके योग्य सेनापतियों में से एक थे, तो उनको साउथ में भेजा गया था लड़ने के लिए।
मानसिंह
और बहुत ही आपको पता उस टाइम तक युद्ध भी चलते थे, बहुत लंबे टाइम तक चलते थे और उसमें छः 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 बारह बारह महीने लग जाते थे।
जी जी महीना महीना
तो वो जब वो साउथ में काम कर रहे थे तो उनको एक आँख मिला, आंकड़ा आंकड़ा होता है ना आंकड़ा, वो उसने उन्होंने देखा तो उनको आंकड़े के पास बैठ के उस हार लगा के रोने लगे। आंकड़े को उन्होंने कहा कि मैं तो राजा की नौकरी करता हूँ, मेरी तो मजबूरी आने की, तुम्हारी क्या मजबूरी थी यहाँ आने की, क्यों आप घर छोड़ के आ गए, क्यों वो शेखावटी वाला एरिया छोड़ के आए?
सर सामाजिक सेवा की आप बात करा तो सौ मोटो तो अपना सामने सामने दिखाए कोरोना काल और लंपी बीमारी बन के अंदर थे के कुछ करो।
देखिए कोरोना आया, हमने कभी इसके बारे में नहीं सोचा था, किसी ने भी नहीं सोचा था, लेकिन अचानक इस लेवल के ऊपर ये बीमारी फैली।
जी। जी।
तो सबसे पहले तो देखिए मैं हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन विषम परिस्थितियों में एक पूरे देश में आशा का संचार किया। नंबर दूसरी बात, उस टाइम इतनी जल्दी वैक्सीन डेवलप किए तो न केवल भारत के लोग सुरक्षित हो पाए, वरन विदेशों में भी हम लोगों ने सप्लाई की। तो उस वजह से हमारे देश का नाम विश्व स्तर पर बहुत ज़्यादा आगे बढ़ा।
जी।
व्यक्तिगत रूप से अगर मैं मेरी बात करूं तो उस टाइम में राज्य सरकार को मुख्यमंत्री सहायता कोष में पाँच लाख रुपए का एक डीडी भेजा गया, लोगों को भोजन की व्यवस्था की गई, हॉस्पिटल में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की व्यवस्था की गई। तो उस टाइम काफ़ी ये मेरी ओर से इसमें काफ़ी व्यवस्था की। लंपी बीमारी आई, वो भी एक गायों के लिए बहुत ही खतरनाक स्थिति थी।
गाया के अंदर
उस टाइम देखा था कि लोग जो किसान हैं उनकी एक एक दो दो गायें उनके पास में ख़त्म हो रही थी, दूध की गायें थी ख़त्म हो रही थी, आवारा पशु थे ख़त्म हो रहे थे। तो उस टाइम में हमने साढ़े तीन लाख रुपए की दवाइयाँ डिस्ट्रीब्यूट की और एक व्हीकल प्रोवाइड किया ताकि ढाणियों गाँव तक डॉक्टर पहुँचे।
सामाजिक सेवा के अंदर और थे के कुछ करो है अभी तक?
देखिए सामाजिक सेवा अनंत है, इसका कोई आप आपने किसी को अंगुली पकड़ के रोड क्रॉस कर दिया, ये भी एक सामाजिक सेवा है, तो ये तो अनंत है। लेकिन कोशिश करते हैं कि मेरी हमेशा ये रहे कि जैसे एजुकेशन का है तो मेरी ये थी कि अगर कोई बच्चा एडमिशन लेता है और उसकी कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो मैंने आज तक ये प्रण कर रखा है कि किसी बच्चे को फीस की वजह से मैं स्कूल नहीं छुड़वाता, चाहे वो कैसे भी व्यवस्था हो। तो ये और दूसरी जो अच्छे बच्चे हैं, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, आफ्टर ट्वेल्थ भी मेरी कोशिश होती है कि मैं उनको किस हिसाब से आगे बढ़ाऊं और उनकी किस तरीके से हेल्प करूं।
जी।
इसके अलावा कुछ लोग जो ऐसा हो जाते हैं या मुझे संज्ञान में आता है तो उनको पेंशन पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये जो भी होता है उनको महीने के महीने उनको भिजवाने की व्यवस्था भी होती है। अब अगर सपोज करो कि मुझे राजनीति में आगे बढ़ने का मौका मिलता है तो मैं जो पहले आप लोगों से जो बताया है उसके साथ ही मैं चाहूँगा कि केंद्र सरकार की बहुत योजनाएं हैं, राज्य सरकार के अभी जो नई सरकार बनी है काफ़ी शानदार योजनाएं अभी लेके आए हैं, तो ये योजनाओं का लाभ लोगों को मिले, आप जनता को मिले।
जी।
योजनाएं हैं, सब कुछ है, लेकिन लोगों को जानकारी नहीं है। तो मैं चाहूंगा कि हर गांव में, हर कस्बे में एक हेल्प डेस्क हो, वहाँ वो व्यक्ति वहाँ रहे और लोगों को उसके लिए मोटिवेट करें, जागरूक करें और उनको उस योजना से जो लायक है, उस योजना से रिलेटेड है, जो उसका लाभ मिल सकता है, उनको उस योजना से। ये मेरी एक इच्छा है कि आजकल जो जनरली मोबाइल की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, कुछ बच्चे या नौजवान या बड़े भी इसको मिसयूज करते हैं और इसका रीज़न है कि जो बात मेरे जो समझ में आ रही है वो ये आ रही कि एक सही दिशा नहीं मिल पा रही। इसका मैं सोच रहा हूँ कि अगर हम हर गांव में, हर शहर में एक ग्राउंड की व्यवस्था करें। ग्राउंड वैसे अभी हर गांव में लगभग ठीक है, लेकिन उसको फॉलोअप कैसे किया जाए? वो बच्चे वहाँ आए, सुबह खेलें, एक्सरसाइज करें, रनिंग करें और इसके साथ में एक प्रॉपर व्यक्ति गांव का, एक अच्छा व्यक्ति गांव का उनके साथ में हो, जो उनके बारे में वैल्यूज के बारे में चर्चा करे, उनके कंडक्ट के बारे में चर्चा करे, उनके पर्सनालिटी के बारे में चर्चा करे। तो ये भी मेरी है कि मैं एक ऐसा काम भी करना चाहता हूँ कि सुबह सुबह हर गांव में बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग उस ग्राउंड में आए और वहाँ कम से कम एक डेढ़ घंटा काम करें। इवनिंग में आप देखते हो कि या तो मोबाइल पर रहते हैं या टीवी पर रहते हैं। वो जो पहले चौपाल की व्यवस्था थी गाँव में, शहरों में लोग बाग बैठते थे, वो बंद हो गई। तो मैं ये भी सोच रहा हूँ कि ऐसा भी काम किया जाए कि बच्चे और लोग गांव के गवाड़ में जो चौपाल बोलते हैं उसमें आके बैठे, बातचीत करें, दिन भर की चर्चा करें, कल क्या करेंगे उसके बारे में चर्चा करें और नई बातें करें, कहानियां कहाँ से निकली, कहाँ से कहानियां बनती हैं, पर बातचीत करते हैं, बातचीत कहानी का रूप ले लेती है, आगे बढ़ना शुरू हो जाती है।
जी जी।
तो मुझे लगता है कि हमें सुबह और शाम की गाँव की और शहरों की ये व्यवस्था।
लास्ट में जाता जाता अपना जितना भी दर्शक देख रहे हैं बंद थे के कुछ संदेश देना चाहूंगा।
देखिए, संदेश मेरी ओर से एक ही संदेश है कि जो भी काम करें वो राष्ट्र हित को लेकर काम करें। हमारा फर्स्ट और अंतिम उद्देश्य, चाहे आप सर्विस करते हो, चाहे आप स्पोर्ट्स करते हो, चाहे आप बिजनेसमैन हो, यानी किसी भी प्रोफेशन में हो, आपका हर काम पूरा देश को समर्पित हो। अगर देश को समर्पित होगा तो आपका कोई भी काम गलत नहीं हो सकता। हम हमारी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो भी ड्यूटीज हैं, उनके प्रति हमेशा डेडिकेटेड रहें, हार्ड वर्क करें, पूरी ईमानदारी के साथ काम करें, हमारी वैल्यूज पे कोई अंगुली नहीं उठाए, हमारा व्यक्तित्व शानदार हो। और अगर सारे लोग इस लेवल पे काम करने लग जाएं तो मुझे लगता है कि अभी जो राम राज्य की बातचीत चल रही है तो ये राम राज्य आते टाइम नहीं लगेगा।
लगातार वीडियो के माध्यम से देखियो कि भाई Dundlod में पहुंचा और BL Ranwa जी ही अणु लगातार बातचीत है वह करी है। तो सबसे पहली वीडियो है वो अपना जितना भी दर्शक ही झुंझुनू का लोग ही बन तक पहुंचानो है और बहुत सारी ये सामाजिक सेवा की बातचीत है वह करी है, कुछ कुछ राजनीति की भी बातचीत है वह करी है। तो कमेंट को मन जरूर इंतजार रहोगे तो कमेंट ही मैं जरूर करियो। राम राम जी, जय हिंद, जय राजस्थान।